हे माता एक्षवाकू वंश की ये राजसी मुद्रिका मेरे सत्थी को प्रमानित करती है यही वो आभूशन है जिसके साथ प्रभूश्री राम ने राज प्रासात का परित्याग कर वनवासी जीवन का वरन किया था ओ संपीडा है समनी प्रसंता दो तन इक मन राम वसीता अश्रू आस में दो के ढलके देख हनुमत नैन भी झलके राम सिया राम सिया राम जै हनुमान राम सिया राम सिया राम जै हनुमान काज जो पाए वो किये पूरन फिर कपि कर तब्य परायन ओ दुष्टो काब तै है अन्ता अंजनी सूत महिमा है अनन्ता राम सिया राम सिया राम जै हनुमान ये गा था महबल हनुमत की रुचिकर लीला राम बगत की जय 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 रगुझंदन राम जय जय महबल हनुमान ये हनुमार मरुभुमी की जल्टी धर्टी पर जैसे मा गंगा की पावन जल्टी सीतल भारा बैयुद के मार्टी के भयावा अंधकार को भेद कर जैसे सूर्य देश की प्रथम किरन ने चहु दिशाओं में प्राकाश और आनंद की तरंग बिखे रहे हैं ऐसी ही अमर्त मैवानी है तुमारी हनुमार ये दूतों में स्वेश्ट हनुमार तुम्हारे मुक से इतना सुखर संभाद सुनकर मेरे सब ही दुख मिट्टे प्रतीत होते हैं एक राज राक्षितों के इस नगरी में एका की प्रवेश प्राप्त करने का आपका पराक्रम आपकी बुद्धी, कर्म, निष्ठा और सामर्त अडविधिया है आपने मेरे स्वामी की मुद्विका, मेरे निकट लाकर मुछ पर बहुत बढ़ा उपकार किया है ये कपिर से, अपने दभू का ये चिन दिखा कर, आपने मुझे धन्य कर दिया है मेरे कश्प बांदिया, मेरे स्वामी से मुझे जूर कर, मेरे रिदय को अपने शितलता पदान की है आपको बहुत बहुत धन्यवाद पुत्ति मेरे प्रभू, मेरे स्वामी के संदेश वाहत, मुझे बताओ मेरे प्रभू सुरक्षित और कुशन तो है वो मुझे लेने क्यों नहीं आते, संपूर जगत के कश्टों को हरने वाले मेरे स्वामी, मेरे कश्टों को क्यों नहीं हरते अजय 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 वाले प्रभू संदेश देने वाला दुख उन्हें प्रतारत नहीं कर साथ पुत्रा अनुमार्ट, मुझे बता, क्या मेरे स्वामी अपने पुरुशात का भलीभाती निर्भाह कर देश क्या वो अपने सवर्स थानुमों का उच्छे तुरुप से पालन कर रहे हुझे उनसे ये वियो गौर्ट सहन नहीं होता पुत्र हनुमार्ट, उन्हें मेरा दुख का भाद्ध होगा पुर भी हो नहीं है मुझे बताईए कभी मैं मेरे स्वामी ने अपने अनुकामी ने को इस पतार ना में क्यों सोट जिया हनुमार्ट जैके उन्होंने मेरा परित्याग भी कर दिया नहीं माता ऐसा विचार भी अपने हृदय में मत लाइए माता मेरे प्रभु आपका परित्याग कदापे नहीं कर सकते माता आपसे दूर रहकर वो सदा शोक संतप्त रहते हैं रमणी अद्रिश्यों में सुन्दर पुष्पों में उनका हृदय कहीं नहीं रमता माता उनके नेत्रों में सदैव आपके ही छवी रहती है वो सदैव आपका स्मरण करते हैं आपके वियोग में उन्हें पल भर के लिए भी निद्रा नहीं आती माता माता, मेरे यहां से प्रस्थान करने के पस्चात जैसे उन्हें आपका समाचार प्राप्त होगा वो क्षणिक विलम किये बिना भ्राता लक्ष्मन और महराज सुग्रीव के साथ असंखे वानर एवं रीच योधाओं के साथ यहां उपस्थित होंगे अपने बानों से सागर को सुखा कर वो लंका में प्रवेश करेंगे उनके पावन पदों से यह भीशन धूर धूसरित हो जाएगी सोयम यम्राज भी उन्हें रोकने में सक्षम नहीं होंगे माता माता आपसे दूर रहकर प्रभुश्री राम भी आप ही के समान विरह में अपूर्णता का अनुभव करते हैं शीग रही आपके साथ वो भी संपूर्टा प्राप्त करेंगे मुझे ऐसी सुखत हनुबूती हो रही है कि हनुमान में सीता से भिट कर उन्हें मेरी मुद्री का प्रदान करती है इसका अर्थ है आपके विरह के दिनों कांत निकट है हनुमान तुम्हारे कथन अनुसार स्वामी के रिदल में नेरे सिवाय आनिया और कोई विचार नहीं मेरे वियोग में वो मेरे ही समान वोक्त अंतत है अनुमान तुम्हारे वचन अम्रित के समान सुखदाई है और विष्ट के समान दुखदाई है मेरे पती उनका सह का वर्नन सुखदाई मुझे आनंस के अनुभुती होती है और इनको कश्ट में जानकर पीरा अंतर है असलिया पीरा से रस्त होता है दो माँ और मैं तुम्हारी प्रतिक्षा करूँगा ठे हनुमान शिक्रजाकर उनसे कहें जिए उनकी सीथा के पास अब अधिक समय नहीं है उदुपद्रवी राक्षत में मुझे मात्रव दो माँ का समय दिया है हनुमान परतु मैं इसमें प्रतिक्षा नहीं कर सकती सम्भवता और एक माँ यही तब तब मुझे मेरे स्वामी के दर्शन ना हुए तो मैं अमके इसमें उसको नहीं सायन कर पाऊँगी मैं अपने ब्राद यार दोंगी इतने हमान तुमने जो स्वामी की छवी मेरे समख्ष तस्तुत की है उससे मेरा रिदर और भी दाकुल हो उठा है मेरे रिदर में प्रबल इक्षा हो रही है कि मैं किसी भी प्रकाद अभी उनके समेट लोट जाओ हाँ माता हाँ मैं अभी इसी इक्षण आपको इस कश्च से मुक्ति दिला सकता हूँ आप मेरी पीट पर बैठ जाएं मैं आपको प्रभू श्री राम के निकट ले जाओंगा माता तनिक भी संकोज किये बिना मेरा प्रस्ताव स्विकार कर लीजिए इस समस्त लंका नगरी में ऐसा कोई नहीं जो मेरे मार का कंटक बन सके या मुझे रोग सके ये हनिमाद आप अपने इस सुक्ष्मत शरीर से विशाल सागर को पार कर तुझे स्वामी के समेट के ले जा सकते हैं माता आप कदाचित प्रभू श्री राम की कृपा से प्राप हनुमान की शक्ती सामर्थ और उसके बल से परिचित नहीं है इसलिए आपको विश्वास दिलाने के लिए मैं अभी दर्शाता हूं कि मैं कैसे इच्छा अनुसार कोई भी आकार ग्रहन कर सकता हूं आग्या दे माता जैश्री राम जैश्री राम जैश्री राम कर लोगदाम जैश्री राम जैश्री राम जैश्री राम झाल झाल यह सोर्य के समान कैसा तेश पुंज ऐसे तिवर प्रकाश को फंद कर रहा है यह किसके अद्बुष शक्ति से ऐसा प्रचंड तेश जागरित हो रहा है यह लंका नगरी में आकसमात क्या हो रहा है यह क्या है आनन्रावड की लंका में यह कंपन कैसे उत्पन हो रहा है और यह दिवर प्रकाश कहां से उत्पन हो रहा है माता, मुझे आशा है कि अब आपके हिर्दय में मेरी शक्ति को लेकर कोई संदेह शेश नहीं रहा होगा मैं आपको ही नहीं अपेतु इस नगरी के वन, हाट, परवतों, भवनों, प्राचीरों के साथ इस संपूर्ण लंका नगरी को यहां से ले जाने में सक्षम हूँ इसलिए हे माता, संशे त्याक कर, मेरे साथ चलिए और प्रभू श्री राम और भ्राता लक्षमन को शोक और संताप से मुक्त करिए हे कपिश्दे, हे बवन नंदन हनुमान, मैं अब आपके साहर, आपकी शक्ती और आपकी सामर्षे से भली भाती परिशित हो चुकी हूँ मुझे अब अनुमान हो रहा कि आप किस प्रकार उस विशाल सागर को पार कर यहां लंका पौने मैं अब जान गई हो हनुमान कि आप सहच चाहते, मुझे मेरे प्रभुष्टी राम के समेप ले जा सकते हैं परन तो क्या यह उच्छित होगा क्या प्रभुष्टी राम का महानकारिया अपौन तो नहीं रह जाएगा इसमे कारण उनकी धवल किर्टी में खेश को नहीं लगे माता यह सब विशाल कर मुझे विश्वास है कि आपके साथ मेरा जाना सर्वत्हा अनुचित होगा उचित तो यह होगा पवन पुत्रहनमान कि मेरे पती श्री राम यहां आए और उस दुष्ट रावन का सनहार कर मुझे यहां से ले जाए यह कपिश्वे शनुवान अपने पती श्री राम के पती मेरे निश्था और समर्पन के कारण मैं उनके अतरिक किसी भी अनिय पुरुष का पर्ष नहीं कर सकते इसलिए मुझे अपने साथ ले जाने के स्थान पर मेरे स्वामी को महावीर सेनापतियों के साथ यहां लेकर आई हूँ मैं दिर्खकाल से उनकी विरह के पीरा में जल रही हूँ हनुमान उनको मेरे निकट लाकर मेरे भीतर को आनंद की धारा प्रभाहित की हे माता यह राम भक्त हनुमान आपको विश्वास दिलाता है आपके दुख के दिन अब समाप्त होने वाले हैं सज्जन लोगों के लिए अब प्रसनता और उल्लास के दिन समीप हैं और दुष्टों का नाश शीक्र होने वाला है और दुष्टों का नाश शीक्र होने वाला है प्रतीत होता है जैसे यह लंका के अशुप समय के आगमन के संकेत हैं माता आपने अभी तक अनेक दुखों और कश्टों का सामना किया परन्तु माता अब हनुमान आपको वचन देता है इसी खशन से पापियों के नाश के साथ आपके जीवन में हर्शों लास और आनंद के आगमन का समय प्रारंब हो गया है दुख के सभी बादल अब शीकर ही छटने वाले हैं माता कितना सुंदर प्रेशे है स्वामी सुंदर कान को इस दे सुंदर कहा जाता है क्योंकि इसके आरंब होते ही संसार के समस्त संताफ मिट जाते हैं सुंदर कान सबके जीवन को एक नवीन दिशा प्रदान करता है संकटों को दूर कर सबके मुख पर प्रसनता का भाउत्पन करता है इसलिए अभी हनुमान ने जो देवी सीता से कहा वो मात्र एक कथन नहीं परंतु एक सत्य है सत्य क्योंगी देवी इस शन से राम कथा में दुख एवं अफसात का कोई स्थान शेष नहीं रहेगा समस्त दिशाओं में आनंद की वर्षा होगी पाप का विनाश होगा जिसका अरम महाबली हनुमान करेंगे पापेगर केशरी नंदन हनुमान का ये भीशन रूप देखकर आतंकित हो जाएंगे ये कैसा बहान प्रकाश है जो लंका के आकाश परचा गया है कहीं कोई अनिष्टकारी संकेत तो नहीं मुझे सतर करेना चाहिए हनुमान, पुत्र मेरे रिदय में अब कोई संशय शेष नहीं मुझे ये पूर्ण विश्वास हो गया है मेरे दुखों का अन शेख रहोगा ये कपीश्टे, अब तुम मुझे पुत्र रूप में दर्शन दो हनुमान जो आज्या माता जय श्री राम प्रणाम माता ये कैसा माया वीवानल है जो इच्छा अनुसार आकार धारण करता है और इसने लंका में प्रवेश करने का असंभवकारे कैसे पूर्ण किया इस परण करो, क्या कहो ता तुमिश्टा ने देनी कीता का आना अक्तात मुख्य के देनी का आत्मन है और हाँ, मैंने उसे भी देखा जो श्री राम का मुख्य सहायद उस महावनी वानर एक वानर से लंका और लंकेश्टू लुकवी नाश प्रारूंब होने वाला है पर हम अपना नाश क्यों करवाए माता, आपको दिये वचन को निभाने के लिए अब मुझे अतिशिग्र प्रभुश्री राम के समीप पहुँचना चाहिए मुझे आग्या दीजिये माता पुच्र हनुमान तुमने अपने मुख्ये स्वामी के नाम रुपी सत्य का उच्चारन कर यहां आते ही मेरे दुखों को हरना आरंध कर दिया था अब तो मेरी एक ही मनो कामना शेश है पुच्चर मेरे स्वामी मेरे प्रभु से शिग्र मेरा मिलन हो चिंता मत केजिये माता ये भी अतिशिग्र होगा मैं पलक जपकते ही उड़कर वहां पहुँच जाऊंगा और शीक्र ही सभी को लेकर लौट आऊंगा माता परंतो माता इसके पूर्व की मैं यहां से प्रस्थान करूँ आप मुझे कोई स्मृती बताईए जिसे जानकर प्रभु निश्चिंत हो सकें आप अपने स्वामी अपने प्रेतम के साथ बिदाए हुए समय की कुछ स्मृतिया है जो मेरे सिवाई पेरे प्रभु श्री राम को ही ग्यात है मैं ऐसी एक घटना का वर्णन करती हूं तुम्होंने ही अधावत सुना देना तो प्रभु को ये अवश्य विश्वास हो जाएगा कि तुम उनके जानकी से ही मिले थे तुष्ट रावन की किसी माया से नहीं इन दोनों की मद्धिय क्या गुप्त मंत्रणा चल रही है तुम जाकर सुन लो फिर महराज रावर को जाकर सब पता देनो किसी भी परिस्थिती में सदैव साकारात्मक उर्जा और आनंद का संचार करना चाहिए प्रिस्ट रावर करना चाहिए